नमस्ते और स्वागत है आप सभी का देसी प्लाजा टीवी में वन दे मात्रम जी हाँ आज हम अपने वतन और मात्रभिमी को याद कर रहे हैं यहाँ at desi plaza studios जहाँ आप सभी का स्वागत है वन दे मात्रम के साथ वतन को याद कर लिया कोई भी देश हो, कोई भी country, उसकी ताकत है, उसकी आम जनता, उसकी चाह कुछ करने के लिए, उसकी चाह उचे उड़ने के लिए, अपने देश का नाम रोशन करने के लिए, और ये चाह, ये तमन्ना तभी strong होती है, जब उसके leaders इतने strong होते हैं, आज हम बाते करने वाले हैं देश नहीं, लेकिन पूरी दुनिया में सबसे बड़ी democracy इंडिया, और इंडिया में सबसे बड़ी democracy की election, जी हाँ, 2019 May election, जो बहुत ही नस्दीक है, बहुत सारी उसकी खबरे हम सुनते रहते हैं, यहाँ, हमारे इस Dallas Fort Worth शहर में, लेकिन उसे खबरों के साथ, आज हमारे dynamic leaders हमारे ही शहर Dallas Fort Worth के, जो बाते करेंगे हमारे श्री वड़ा प्रदान्ट नरेंद्र भाई मोदी की, उनकी ताकत की, उनकी एस्पिरेशन की, उनकी चाह की, उनकी तमन्ना की और हमारे support उनके लिए, क्योंकि यह हमारे वो leaders जो उनके देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, हाला की हम बहुत ही दूर है हमारे देश, हमारे वतन से, लेकिन फिर भी, दिल है हिंदुस्तानी, तो आईए, आज हम उसी सारे leaders से बाते करेंगे, उनकी चाह के लिए, उनकी एस्पिरेशन के लिए, और कुछ ऐसी वजह, कि क्यों हम नरेंद्र भाई मोदी को ही support करना चाह करेंगे हमारे ही शहर के कुछ दैनेमिक लीडर्स, जी हां क्यों है यहां पर आज क्योंकि हम यहां सब support कर रहे हैं शी नरेंद्र भाई मोदी को, और बाते करेंगे उनी से क्यों, what is the reason behind this support, so warm welcome to the studio sir, और आपका नाम और आप कहां से यह बताएए, Thank you Neelamji, मेरा नाम Suni Lagarwal, मैं रिटार्ड करनल from Indian Military Corps of Engineers and I have settled down in Dallas, 4th वर्ट और मैं यहां पर करीब पिछले 19 साल से हूँ, Wonderful, 19 years in Dallas and Army से आप रिटार्यर्ड हो, so sir, आपने, मैं यह काऊंगी, Army यह हमारे देश के जितने भी सिपाई है, वह हमारे देश की रक्षा करते हैं, और आप उनमें से एक हीरो है, so आपके लिए क्या खास वज़य है, being an Army personnel, retired personnel, what is the specific reason you would say that you want to have Narendra Bhai Modi as our Prime Minister? सबसे पहली बात तो मैं यह कहूँगा कि, पहली बार मैंने देखाया है कि, इंडिपेंडेंस के बाद एक ऐसा लीडर आया है, जिसने देश के बारे में अच्छा सोचा, अच्छा करके दिखाया, और यह पहली बार हम देख रहे हैं कि, जितने corrupt politicians हैं, वो सब बारी बारी गरके जेल जा रहे हैं, यह हमें देख के बड़ा सुकून मिला, आर्मी के लिए उसने काफी कुछ किया, इन लीडर ने, और हमारे आर्मी को freehand दिया, जिससे कि हमने पाकिस्तान पे टेक किया, और अगर रियल में इंडियन आर्मी को इतना freedom दिया जाए, तो पाकिस्तान को तो हम तीन दिन में ख़तम करते हैं, कि बिलकुल, सर्चिकल स्ट्राइग को कौन बूल सकता है, और वहीं सर्चिकल स्ट्राइग तृरिकल सर्चिकल श्ट्राइग डरीन के लिए औरre नरेंडर बहाई मोडी के ही जो प्राँ मिनिस्टर थे उनिके दौर में यह हुवा, और हम अम्मीद रखते हैं, आशा रखत हमारा वतन सेफ है, हमारा वतन सेफ है, and he being one of them, thank you so much, it's an honor and a pleasure to talk to you sir, because मेरे लिया, it is the first time ever, कि मैं किसी आर्मी परसनल से बाते कर रही हूं, thank you so much and you have a great day sir, thank you. Hello, and now we are going to talk to Dilipbhai Shah, he is a great community leader, I have been knowing him since many many years, and again it's an honor Dilipbhai to talk to you right here at DC Plaza Studios, so Dilipbhai will tell us his reason, that being an NRI, आप बहुत सालो से यहां पे, I know that, what is the specific reason Dilipbhai, why not any other Prime Minister? It was a rare opportunity for me to meet Narendra Bai Modi at my house in 1991 when we did Chai Pe Chacha, and at that time I knew that this person will become something for our country, the two key things I love about Narendra Bai is the one, his ability to make the decision, he is willing to make the decision, tough decision, whether they are always right or wrong, it's irrelevant, but he makes the decision, and the leader has to be able to make the decision, and that's Narendra Bai Modi. And the second reason I love is the very rare events in the world, you see Russia and America on the same side of the equation, because every position you look at it, they are on the opposite side, but when it came to Pakistan recently, they both were speaking the same voice, which is what India wanted them to talk, so that's why I love that he has established India as a key leading position in the world, so that is the reason I support Narendra Bai Modi, but there are many others, but India needs Narendra Bai Modi. Absolutely, India needs Narendra Bai Modi, and I would say it's really an honor, and a great memory for you, that you did meet Narendra Bai Modi at your house, and I think being a Dallas resident for such a long time, I didn't know that Narendra Bai was here in Dallas, and he did meet you. Wonderful, so once again, that was Dilibbhai Shah, who did meet Narendra Bai, and he did have Chai Pe Charcha right at his house. Thank you so much Dilibbhai for coming here and talking to us. Thank you. Now, let's talk about Shri Gauraji, who has many years in Dallas, and he is one of the great dynamic leaders of this city. Namaskar, Saagat, you are here in this DC Plaza studio. Sir, how are you today? And today we will talk about our country, our values. So first, tell me, how many years have you been here? I've been here for about 40 years. 40 years? I've been here for 30 years. I've been here for 79 years. So, 30 years. 30 years have you been here in America, but your soul is there in Hindustan. Yes. There is no doubt in this, that in our Hinduism is our first and fourth. So, your soul is there. Yes. So, we will talk about karma and wisdom and soul. So, your soul is there in your life in your land, and in your BC. What the problem is that your soul is the most important thing in your heart. So, your soul is the most important thing in your heart. So, your soul is the most important thing in your heart. So, what is this? कौनसी बात है ये वधा प्रदान मंत्री में कि आप चाहेंगे कि वो बार-बार आए सबसे पहले मेरे नाम है चौकिदार श्रीगाड तो चौकिदार की जो हिन्दु धर्म में राजा की या किसी बेरें इसमें डेफिनिशन है वो है चौकिदार ये बहुत उसमें डिफाइन किया है हिंदु धरों में अगर आप पढ़ेंगे ये कही जाके तो राजा की डेफिनिशन, राजा का क्या डेफिनिशन उसकी वो चोकिदार ही है जंता का और जंता के धंका तो मोदली जी बिल्कु चोकिदार का काम कर रहे हैं वो बहुत इमानदार बहुत महनती आदमी ये वो बहुत अच्छी बात है पहली बार हिस्ट्री में मोटी जैसा नीडर आया है जो रियली देश के लिए सोचता है अप्टी दिन सोचता है दूसरी बार मैं कहना चाहूंगा स्पेशली उन लोगों से जो बेकूफ बन रहे हैं इंडिया में जो हमें मैं कहूंगा नाम लोगा गांधी परिवार से राहुल जी आपको अभी एक दूसरा प्रामिस किया है कि मैं गरीब ही फटा दूँगा गरीब हो इतने पैसे देज़ँगा ये मैं आपको कह रहा हूं इसलिए कि मैंने ये भुकता मैं देखाई जब महा था इंडरा गांदी ने भी कहा था से ही डरीब होटाओंगी उसने आप Seiten आपको बताना चाहा हूं किसकी गरीब हेटा यtv गंधी परिवार के गरीब हेटाई गरीबों को नहीं गठाई तो ये मैं आपको बताना चाहूंगा कि ध्यान रखिये इस बात का कि जब भी इंदर गांधी परिवार कोई कहता है वो आपको बेवकूफ बनाता है वो आपको यूज़ करता है देश को यूज़ करता है और अपने ही जेब भरता है अभी राहूल जी भी वही करेंगे आने के बाद उसने का जैसे वो आएंगे मैं गरीब ही उटाओंगा हाँ अभी इस वक्त जो है सोनिया जी देश की जो बहुत से हमारी उन में से अभी लंडन की जो रानी है उन से भी अमीर है इस वक्त और अग पुछे समझे और ध्यान से बोड डालिये नरेन बोदी जी ही एक नेता है जो आपको इस देश को बचा सकते हैं वंदे मातरम भारत माता की जय धन्यवाद मैं भी चौकिदार जी हाँ यह नारा सभी का क्योंकि जैसे की श्री गौड जी ने कहा राजा का एक कर्तवया है च नमस्कार चले हब हम बात करेंगे बुपेंदर मुंशी जी से जो भी यहां के हमारे बहुत ही बड़े कम्यूनिटी लीडर है बुपेंदर जी नमस्कार स्वागत है आपका तो कितने साल से आप हो हमारे इस डालस फोर्ट वर्डिवाने शहर में मैं डालस में करीब इसले 20 साल से रह रहा हूँ तो मैं यहां पे 99 में आया था तो पूरे 20 साल हो गए जी 20 साल से हो यहाँ पे, आपकी रूची पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा है, कम है, कैसी है आपकी? लोग बोलते हैं कि I'm a political junkie, so मैं तो politics जीता हूं, politics मैं ही खाता हूं, politics पहनता हूं, so I'm a very strong political person, yes. आप political खाते हो, political जीते हो, तो आज का लाहप किस पे ज्यादा आपका चिंतन चल रहा है, और किस पे और किन पे? मेरा चिंतन इस टाइम पे अपने हमारी मात्र भूमी जो है बारत वर्ष उसके उपर है, क्योंकि वहाँ पे चुनाव होने वाले हैं, और मेरा ये मानना है, देखिए मैं एक, मैं इंडिया में कश्मीर को ब्लांग करता हूं, कि बच्छुस आख करशुर पंडित, मैं कश् सफर किया है, in the last 30 years, अभी तक तो कुछ उसका, हमारे को कुछ resolution हुआ नहीं है, और हम पूरी दुनिया में बिखर गए हैं, तो मेरे को लगता नहीं है कि, that we have any other choice right now, except for, to vote and support Mr. Modi. Modi ji ने, जो इंडिया का, जो उनका geopolitical status है, जो पुरी दुनिया में एक मुकाम बनाया हैं, बारत का, बारत जो पहले का, हमारा जो मुझा कुडाया जाता था, या हमको जाद से जादा इंग्नोर किया जाता था, अब पीपल लुक अप टूस, and I'm not saying small countries, I mean even major UN Security Council permanent members, they look up to us, they ask us questions, they ask for our guidance, there are so many examples, and who has made that possible, it's Narendra Bai Modi, and I think we don't even have a choice, we can't even look at anybody else right now, there is nobody else that we can think about. अईश्यन यामलेटी चॉइसी का, अगर इस यचांच के बारत वर शसमस गासने, कुनूज जनवरी, कुनूशत नमबत, गैसने बेज़ाह रिपीट गासुन, you know what I'm saying, 19th January 1990, जो कश्मीर में हुआ, अगर वो आप चाहते हैं, कि कभी और रिपीट ना हो बारत में कहीं पर, तो आपके पास कोई चॉइस नहीं है, नाइंदर मौदी जीन को सफल बनाने के अलावा, उतना ही नहीं, नाइंदर मौदी जीने मरलब इस टाइम पे बारत में, ग्लोबली ही नहीं, बारत के अंदर भी इतना काम किया है, मरलब 100% electricity हर पूरे बारत में पहुँच गई है, आप इस ताम पे किसी भी रेल्वे स्टेशन पे चले जाएए, देखिए पांच सार पहले उनकी क्या हालत थी और अब क्या हालत है, ट्रेनों की कंडिशन देखिए, बैसिकली जो हमको सोचने पे मजबूर कर रहे हैं, जो हमारा पहले चलता है का अटिचूट रवा करता थ अट्रेनों की कि अटिचूट रवा कर रास्ता है, अगर हम चाहते हैं कि बारत एक प्रगतिशील और एक मजबूत राष्टर बने तो अश्वने अमला वा चाहरे का हूं, अश्वने चाहरे का हूं, तो सिर्फ मोधी जी जो सपोर्ट करूं, वन दे मातरम. मोधी है तो ममकीन है, सुनी आपने कश्मीरी पंडित के विया था, उनका दर्थ, और ऐसे बहुत सारे पंडित होगे कश्मीरी, जो ये सोचते है, और ये पास सायत कहीना कही सही है, कि ये जो रेजलुशन अपी तक नहीं आया, मेबी, मोधी ब्रेंग एक नहीं तक नहीं आपने में निचै प्रादे मारी प्रेंट नहीं अपिडित का अभी ने आपने प्रेंट नेदे सेची अर्ट प्रेंटे का नहीं आ के अए, भास्री, जो रूटी हा उनका चेघ्प्रमूण ये ने ने बालस प्रथ, और और श्यन सब्स्ते अर्थ, प्रें तिस अंग्या of course country like we all do our motherland India so you love country you love your country but with that our prime minister Narendra Bhai Modi I'm sure you love him too Narendra Bhai Modi Garu manna desa nake prime minister gochandhe ganinchi manna desa mchala purwagabandhi chindi all arctic problems control ayayi border problems control ayayi lot of black money control ayyindi and security control ayyindhi manna desa nakey anthe kawadha man desa mle godovalo annyi bhagathaginayi nijayanga Narendra Modi Garu manna desa nakey prime minister gochandhe ganinchi manna desa nakey real independence wachindhi real swathantrum and it's a real democratic country now in the olden days country was controlled by some powers but Narendra Modi Narendra Modi wachindhe ganinchi manna desa nakey nizamayana swathantrum pradha lake nizamayana swathantrum wachindhi ardhik iban sala taginayi black money koda bhaga control ayyindhi be monetization taraginche all black money has gone from the country now it's country in good shape so mr. Bhima is saying that real independence did not come in 1947 it came in 2014 may and we do want to continue that trend even in 2019 and maybe in 2024 thank you so much sir for coming all the way to the desi plaza studio thank you sir thank you sir hello good afternoon once again a very warm welcome and now we will talk about Jagdish Agarwalji who is here for many years, for many years. Hello sir good afternoon thank you good afternoon Neelam from 1969 that is exactly 50 years 1969 2009 many years ago, wow, there will never happen in Dallas Foot Worth Plano was just the plain fields and the roads were kachchi roads in Plano after the Campbell road there was almost nothing only little Plano town on the east side of 75 वाव, पचास साल पहले आपने देश को चोड़ कर आय थे, लेकिन पचास साल में आपने अपनी देश की प्रगती देखी, जब शिक्स्ती नाइ थे, वो दीन से लेकर आज के दिन तक बहुत कुछ बदला है हमारे देश में, बहुत बड़ा परिवरतन आया है इन लास 50 यर् So what is the biggest biggest change you think in the last five years happened after Narendra baby now the god gift i guess Mr. Modi he came since he can tell you before Modi I never washed Indian news since Minday has come I cannot get away from the television or listen to only news only Indian news only Indian news channels this man is absolutely amazing I mean he has it's almost impossible to think how can he do so many things in every direction he has got projects he started now Indian problems are really chronic problems for last 70 years and people expect them to be solved in five years they are crazy and this gentleman has started so many projects in so many different directions that it's absolutely amazing and he is the only one who can solve these problems now corruption was the one of the biggest problems before he came and he did a lot of things and a lot more things needs to be done with digital India he has tried to cut down the corruption so much and now I want to warn people that Congress has already started planning the big scams for the next year in the hope of they will be coming into the power and the biggest thing is that 72,000 rupees per year to lowest 20% of the poorest of India do you know where the money is going to go they will short allocate that money they will short allocate don't question that but where the money will go you guys remember you guys remember what happened what used to happen in the road funds the bridges funds non-existent roads and bridges got that money and that money went to Congress or oppositions similarly all the non-existent mother sauce which Modi just stopped and how much funds used to go there similar anything all the subsidies gas subsidies and everything it just was a mess and this 72,000 rupees per person per year is I don't know how many crores that project comes to they are all gonna go in the different names all fake names and everywhere else so better watch out guys if you don't elect Modi you are doomed I'm sorry to say that so do elect Modi this is the one that is my message and we all of them because Modi is that it is the message of the world and the world and so we all have to be Thank you so much sir it is an honour to talk to you Jai Hind It's an honour to talk to you Jai Hind Good morning, everyone for welcome back to these people in the schools in Gujarati I am speaking in Gujarati Since Modi is Gujarati I am Gujarati and Gujarati and Gujarati is a Gujarati and with his community on Gujarati it is a Gujarati and with our community on Gujarati it is a community on Gujarati, which is a community on Gujarati and any अपना देश पर अनिन अरेंद्रभाई मोधी पर केम चे तमें सर। पांच वरस ना वड़ा प्रदान तरीके ना अनुभावती जे आपड़ी वाख्याती सार्व भोम प्रजासत्ताग तो सार्व भोमत्ता साबित करी दुश्मन ना घरमा जई अने ने पासरती सरस्रीते खोखरो करियो के फरीवार उपोना थाई जहमत हमने आतंक वाद नड़े से एम अमने अमेरिकाने पन आतंक वाद खूब नड़ेओ अजू शुदी अमारा एरपोर्ट उपर अमें अमारा सामान नी तपास ये आतंक वाद यो ना कारणे कराविये चे अमने मोडू पन थाई से थेवी रीते तमारा देश मां पाण आथंग वाद जो नाबूत करवो होई तो फरीवार तमारा ना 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 प्रस्णो तमारी नानी मागनी ने एने प्रायोरिटी न आपता आएक मोटी वाद कि देशना समरक्षनने आतंग वादने दूर करवा मां आजे एंडिये नी सरकार प्रतन सील छे तेमा तमें तमारों मत आपी अने हमने टेको आपो तो आजे रीते भारत तत्यारे दुनिया मां सौथी आगर वध्यू छे तमें पहली वार जोयू कि दुनिया मां कोई पन प्रश्ण उपर बधा एक ठाई गया होई तो आतंग वाद नी विरूद मोधिये जे दुनिया नो प्रवास करी अन्ने लोकों ने समझावया तो पहली वार आपड़े दुश्मन नी आंतरराष्टी अरोर औरंगी अन्ने हु पछी पन तमें जुआवू करवा ना सो तो हमें तमारी साथे उबाज चे तो देशना समरक्षन माटे देशनी आर्थिक निती माटे अन्ने तमारा नाना प्रश्णों ने भुली आ मोटा प्रश्णों माँ जे राज्किये पक्सो बेगा थे एंडिये नीव सरकार चे तेन तमारो तेको आप जो बहुते रजार पंचोते रजार नी लालज माँ ना उसो एमने पंचोते राप्पानु वचंग इटले जाप पूछे के मधी बहुते रजार ना गजवा मां एमने मुकवा नी तीवरी इच्छा जै जैए इन गुजरातना पनुता पुतरनी वादकरी थेंक यू सो मच उपेंद्रवाइ तमारो खोको बाभार हलो और नमस्कार अब हम बात करेंगे हमारी कम्मुनिटी लीडर इस शहर के और फ्लावर मांट के कम्मुनिटी लीडर विज्यान गोटेवाल जी से नमस्कार सर नमस्कार जी धन्यवाद सर तो यह पहले बताईए कि आप इंडिया में किस शहर से हो वेर आर यू फ्रॉम इन इंडिया अगरा उत्रप्रदेश उत्रप्रदेश अगरा से हो आप और आपने जब लास्ट आइटिंग आप कॉंब मेले में भी गए थे तो क्या बदलाव देखा आप सवच गंगा रही सबसे बड़ी बात तो गंगा इनी सवच पहले कभी नी देगी जो कि एक महमुत टास्क है दुनिया की कोई कंट्री इतना फास्ट कंगा क्लीनिक कोई नदी को क्लीन नहीं कर सकते है जैसे कि आपने कहा है इस बिग केंपेंड यूज केंपेंड गंगा अभियान जो है गंगा स्वच अभियान और उनकी जो एक चाह है तमना है पूरे देश के लिए तो वो सारे उनके बहुत सारे प्रोजेक्ट है बट वाट इस वान पर्टिकलर प्रोजेक्ट यू तिंक यू आरे बिग सपोर्टर आफ वो नाम नहीं देए इस प्रोजेक्ट को लेकिन जो भारत की असमिता जगाने का है जो मैंने देखा है हम लोग मोदी जी से पहले भारत का इतना स्थान उचा नहीं था उसके बाद से उन्होंने कुछ नाम तो नहीं दिया उस प्रोजेक्ट तो शायद एक बहुत ही छोटी सी बात है लेकिन उसके साथ बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्स बहुत बड़े-बड़े केंपेंड शी नरेंद्र भाय मोदी जी ने किये है और आपकी रिसन विजिट में आपने खुद देखा कि कैसे बहुत बड़ा बदलावाया हमार बड़े देश में तेंक यू सो मच विजियान जी यहां पे आने के लिए हम से बात करने के लिए धन्यवाद जैहिंद थैंक यू जैहिंद नमस्ते स्वागत तमारू एकवार परिदी देशी प्लाजा स्टूडियोज मा गुजरात ना पनोता पुत्र नरेंद्र भाय मोद दरने के दरे गुजराती ने एमना पर गरवा छे केम नोः हुए करना के अमारी मात्रू बशा गुजराती नरेंद्र भाय मोदी अले कम्यूनिटी ना किटलाक लीडर्स चे जेमनी मातरु वाशा पन मारी जेम गुजराती चे आने एम ना हूँ प्रतिभाव एमनु मन्तव जानिश के शाम आते नरिंद्र भाई मोधी तो पहला तो सुभाज अंकल सुभाज भाई तमें साथे वाद करीश्ट सुभाज भाई त दर वर्षे जो के भाई प्रगति के विद्धे चे रोड ना परोड भी एटला सारस था आजे हमारे सिनाजी जहूए के दिल्ली जहूए तो बहुसरा स्रीत जैशक के चे अले रोड माटे हमें के येशक भाई उसरास प्रगति करीशे अने नो करेप्शन तो जरूर दरंद गणी सुद्रे गई चे गुजरात ने आखा इंडिया मा थेंक्यू तमारू नाम बताव सुद्धी गंश्राम काकाडिया गंश्राम भाई नरिंद्र भाई मोधी माटे तमारू सुके विद्धी आजे आपने बारत आजा थाओ पच्छी ना जे आपने एक वड़ा प्रद अने आपने देश नी जे शाइनिकोनी जे एलोको जे सेवा करे छे का जे एनी ध्यान डाखे छे ते खरे खर दन्यवाद ने पात्रा छे अने उंकाओ छुके अजी बेद दस वरस सुदी जो नरंद्र भाई मोधी तो आपनो देश वर्ल्ड मा नंबर वन भी कद्याच आव तेंक्यो गंट्राम बाई हवेश अमेश ते तमारू नाम सोशे सुभाष पीत लाटी सुभाष भाई तमें मने कहो के तमें कया प्रांत्माति चु गुज्रातना अने वाद्नगर ना नरेंद्र भाई मेड़े तमे शुके शुख अने अम्दा वादमाठ माथ हूच अने नरंदर बही पर महराज वार्ड में अभी रहा चे, मने क्या वानी तक आप हो, मात्र गुज्रादी होवाने नाते उंक एतो हैंगे पन भारत ना त्रन सब उतो थाया चे, अमा महात्मा गांधी पर नंबर पर चे, सर्दार वल्लप बिजा नंबर पर चे, ने त्रिजा नंब नरंदर भी मोदी छे, अत्यारे उंक एसके नरंदर भी छोटे सर्दार नू बिरुज छे, अन्य ए भावे बर्सों सुधी न बड़ा बदान तरीका आउचे, जै हिंद, जै जै गर्वी गुज्राद, ने नरेंदर भाय मोदी, त्राने त्रान गुज्रात निंधरती ना पनोता पुत्र, अन्य आ पनोता पुत्र ने वारंवाल लावानू प्रयत्न आपने करवानों छे, थैंक यू, धन्य वाद, जै गुज्राद, जै हिंद, नमिश्कार, अवे अपनी साथी छे, रजनी भाय पतेल, ए गुज्राथी छे, अन्य कई केवा मांगे चे नरेंदर कांग्रेश नो राज तु अन्य ते वकते गोटारा चालता हता, जै हमने चीफ एंजिर्नेर ने केवा मां आओतो थो, अन्य चीफ एंजिर्नेर थू अमर आओता हता, जै हमरे यू करते तु न करवा था पन करवा पड़ता हता, तनो हूं एक साक्सी चु, हवे, नरेंदर म अवे बार्पन्जिवन में बार्पनजीवन इस अधनी अटी हो आज़ आजवाल को बनता है, और रहें, पर लूख्व कोड़िए, जयना भाननाव बढ़ा हो, टामनीजीवन, मंत्री थातर्हा थाटि ये वधिन हुचे सारू सार भातियर रोर थायाँ दूचे भीजी तंगी व्यवस्ता थाये to the congress na Rajma Gotandsब मांत थाट ठाट्मा थे जहां father jednaklikevahare thank you so much radiai jay hint hello once again and now I have mr. कर दिर्श देशिड कर वीडर इंदा लो न बेस वी न में टूम अभली फुर्वाल लाग ले लिए ऑट जो बाल अबलिष कौते अफुर्ट य देष्ट कि विस अन्ट विस अबने वे वेस वे इंद गुदेश लिए हैंडों लाग पाला बेस डिल्स लाग जुद इल्ट ल इस दो बूलिव और ये इस इस बूलिव उस्ट्टनेशा और च्टें टैनल थिआ झाले नहींज़ डिंडार फिर आ डीज टी टीम मुन्वी टॉट सब्सेंभा प्रिष तो मुंध और लिख टो, शब जा टूलिबा टूमूदी और बोड़ी एंड बीज तैनल यह, वेट इ that it has changed significantly not only in smaller cities but in bigger cities as well so that is absolutely our true factor for all the MRI but apart from that why would you say that Marendra man happy we should come for being an nri so in this situation if one wants to enhance a family business of any family of the political dynasty is in India then you य। नवकर झाल्टी। आमी पुरुव बांगला थेके आमी आम्रा छोले एसची एबं जोदी जा पुरुव बांगला होच्छे सेटा जोदी तम्रा बाचते चाओ ताले एक्षोन मोदी के निर्वा चोने इलेक्ट कुटते हाबे एका सोजा को था कुझ बालो गनियवाद थेक्षार थे सर अन्वेडियों मुझ तो एंधर चैन्द बंदे मात्रुम hello and now I have Mr. deeds the way with me in the studio for Mr. ades the way you share my last name so I assume you are also from Gujarat from Gujarat of the debt I am not from hamd concept though but I am guilty oksit show is how long you have been taking this country about twenty-five years twenty-five years and being a Gujarati of course you love nobody as we all do but not only for Gujarat what is the biggest thing you think that he has done for other country I think I would I would just say that you know that this election we are not we are not voting for the one Indian or even not for the one town or one state we are not even not voting for the India itself we are voting for the whole world because if you see after Nanandar Modi came in last five years he has taken so many steps not only in India but also in the worldwide that has changed the whole dynamic of the the politics of the of the world so I think this is a very important that we vote Modi because he is he is a he is a taking not only the India together but whole world together he's not taking India together but the whole world together and that is what mister just said thank you so much sir it's a very good opinion very good factor for the next election thank you appreciate your opinion and coming all the way to the studio thank you and so today at the studio we have been talking to various community leaders in different languages who all were supporting for mister Narendra Modi and we know the reason why because we all love Narendra Modi we love country we love our motherland and that's the reason we want to do something better for our country and that's the reason we should elect Narendra Modi and this round-robin panel discussion was possible because of mister Shubha Dash Gupta Shubhaji how are you I'm doing fine thank you thank you for having me here it's a pleasure to be with all of you thank you for for having me here it's a pleasure to be with all of you everything Terry wonderful wonderful I believe you are big supporter of BJP and in particular for investor Modi right you are not Gujarati but usually I see Gujaratis are more bigvé supporters of Modi !!! So in your region what do you think has made a huge difference that you love mr. moody you know it's very interesting a lot of people don't know yes right now it's mr. moody but if you go back to BJP the John song the founder was a Bengali dr. Shama Prasad Mukherjee okay so it's a very big thing in Bengal right now and there's a big need for people in Bengal to realize why more disease should be supported and why BJP should come back to power it's in their own interests okay if you don't mind and I like to speak couple lines in Bengali you know if it's okay with you and it reminds me of a song by a famous poet that was put together in the 40s 50s you know it goes a ballo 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 shabby shoto be na bainu rabbi harrored a bar jogger to shabar srestha no lobby means everybody says the same thing that eventually one day after a long time India will be the best and the biggest country in the world it was penned in 4740 40s 50s right so again I'm going back to Bengali I'm say shopnet jone say jaya ga poch avat jone bharad was so eva amad a sabbar I'm in tukni abhedao koro shabarad bashi jano a asano a election a BJP BJP प्राटिदेर वी पूल बोटे जोई कोलेा शीनरेंधरमोजीघ रिजी रिदू है भर भारतवस्देड प्रणारमंत्री इसाब है निया भister मैं अपना जननने आपनार जननने ।एपनार मोदी ऑन पर मतर alcum So, I understood एक परो मार। So, not once, but every time we should have Mr. Narendra Modi thank you so much for coming it was a pleasure talking to you it was pleasure because you know being an NRI and in Gujarati it is my honor to support mr. Narendra Modi and you guys are doing a wonderful job and I really really pray and hope that we have mr. Narendra Modi as our next Prime Minister just just to kind of you know sum it up you have done an awesome job and again next time a bar our bar bar we love to have you back in the studios to do this for us thank you thank you so much a bar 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 I don't know about me but of course we need bar bar mr. Narendra Modi so once again this is Neelam right here at DC Plaza Studios whether you are Gujarati your Bangla your Tamil Telugu or Kannada we all are Indian at heart hum sabhi Hindustani hai dil se or isi liye humara dil ye kata hai ki jo bhi humare desh ke liye humare watan ke liye achcha ho wahi aana chaiye and right now the situation is it is mr. Narendra Modi who will do better and best for our country with that Neelam Davi signing off Jai Hind